ऑलराइट गाइज, अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था पॉइंटर्स को और हमने देखा था कि किस तरह न्यू और डिलीट कीवर्ड का इस्तेमाल करके हम लोग C plus plus में पॉइंटर्स वाले प्रोग्राम्स को लिख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को इससे पहले कि स्टार्ट करूँ बताना चाहूँगा इस C plus plus course के बारे में। आप लोग इस C plus plus course को एक्सेस कर लो यार जल्दी से, क्योंकि अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो आप लोगों को स्टार्टिंग से जिस ऑर्डर में मैं चाहता हूँ आप लोगों को वीडियोस दिखाना वो आप नहीं देख पाओगे। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि यार आप यहाँ पर एक्सेस कर लो। और आप लोग सोचते हो कि मैं क्यों बोलता हूँ ये चीज़, मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आप लोग अगर इस प्लेलिस्ट को एक्सेस करोगे तो जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं वो ऐसे ही सॉल्व हो जाते हैं। जैसे कि ज़्यादातर क्वेश्चंस आते हैं, कॉमेंट क्या है, वेरिएबल क्या है, किस तरह ये करें, किस तरह ब्रेक काम करें, ये भी एक वीडियो बना दो, जबकि मैंने पूरा कोर्स बनाया होता है। तो इसीलिए मैं बार-बार मुझे बताना पड़ता है हर वीडियो में। चलो आगे बढ़ते हैं और पॉइंटर्स की बात करते हैं। और आज हम बात करेंगे पॉइंटर्स टू ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो मैंने इस कोर्स में आप लोगों को क्लास के बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे 50 वीडियोस हो गए हैं, तो मैं बनाऊंगा एक नई फाइल यहाँ पर सबसे पहले, जिसका नाम मैं रखूँगा tut fifty one dot C P P, और इसमें मैं बॉयलर प्लेट कोड डाल दूंगा। और ये बॉयलर प्लेट कोड डालने के बाद मैं एक क्लास बनाऊंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्लास कॉम्प्लेक्स, और एक सेमी कॉलन यहाँ पर लगाना बिल्कुल ज़रूरी है। और मैं यहाँ पर लिखूंगा पब्लिक। पब्लिक के अंदर मैं क्या करूँगा, लिख दूंगा, आ, एक मिनट, सबसे पहले मैं इंट ए और बी बना लेता हूँ, या फिर इंट रियल कॉमा इमेजिनरी बना लेता हूँ। अब यहाँ पर मेरे पास दो इंटीजर्स हैं, एक रियल है एक इमेजिनरी है। यहाँ पर एक मैं फंक्शन बना रहा हूँ और मैं यहाँ पर इसका नाम रख रहा हूँ गेट डेटा। और गेट डेटा फंक्शन क्या करता है कि आप लोगों को प्रिंट करके देगा दी रियल पार्ट इज़, और रियल पार्ट हो जाएगा मेरा रियल, एंडल भी लगा लेता हूँ, और इमेजिनरी पार्ट जो है वो मैं लिख दूंगा the imaginary part is imaginary, ठीक है। इमेजिनरी यहाँ पर मैंने लिख दिया है, the real part is real, the imaginary part is imaginary, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं एक सेट डेटा भी रख रहा हूँ जिसमें मैं दो इंटीजर्स लेने वाला हूँ। और सेट डेटा के अंदर मैं क्या करूँगा कि रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को सेट कर दूंगा। तो मैं लिखूंगा real is equal to A और imaginary is equal to B. और ये जो क्लास का एग्जाम्पल है बहुत ही सिंपल है। तो अगर मैं यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स का सी वन और सी वन ही बनाता हूँ सिर्फ, तो मैं C one dot set data करके वन कॉमा फिफ्टी फोर कर सकता हूँ, और उसके बाद C one dot get data करके मैं इसको प्रिंट कर सकता हूँ। अब मैंने ये चीज़ इतनी तेज़ तेज़ क्यों करी, टाइम बचाने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी मैंने आप लोगों को क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स के बारे में इन डेप्थ बता रखा है। हम लोगों ने इनफैक्ट बहुत सारा टाइम स्पेंड किया है क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स पे बात करते हुए। हमने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन की बात करी है और हमने इसको किया है अच्छे के लिए, we have done it for good. हम लोगों ने इसमें इतना टाइम स्पेंड किया है कि आज जो लोग भी शुरू से लेके 50 वीडियोस के बाद वाला वीडियो ये इक्यावनवा देख रहे हैं, 50 देखने के बाद, मैं इस बात की आप लोगों को एश्योरिटी दे सकता हूँ कि क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स से जो डर था वो निकल गया होगा अब तक, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं इसको बंद करता हूँ और यहाँ पर हमने बात की थी सी वन की, सी वन के सेट डेटा की, सी वन के गेट डेटा की। अब मैं यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाऊँगा और एक पॉइंटर बनाऊंगा जो कि पॉइंट करेगा उस ऑब्जेक्ट को। देखो मेरे कहने का मतलब आप लोग समझो, मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा कॉम्प्लेक्स, उप्स कॉम्प्लेक्स, और उसके बाद मैं लिखूँगा star P T R is equal to, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको पॉइंट कराना चाहूँगा किससे, मैं इसको पॉइंट कराना चाहूँगा सी वन से। और बिल्कुल जिस तरह हम लोग यूज़ करते हैं अपना आ, किसी एक इंटीजर पॉइंटर को इंटीजर से पॉइंट कराने के लिए ऑपरेटर, या फिर फ्लोट पॉइंटर को फ्लोटिंग पॉइंट नंबर से पॉइंट कराने के लिए ऑपरेटर, ये एड्रेस ऑफ ऑपरेटर वही इस्तेमाल करेंगे क्लास में भी। यहाँ कुछ नया नहीं है, ठीक है, वही चीज़ है एकदम। लेकिन यहाँ पर हम कुछ नई चीज़ें देखेंगे। अब देखो, अब मान लो मुझे सी वन का सेट डेटा मान लो रन करना है, ठीक है, मैंने पॉइंट तो करा लिया, एक मैंने पॉइंटर बना लिया जो कि पॉइंट कर रहा है किसको, सी वन को पॉइंट कर रहा है। क्या पॉइंट कर रहा है सी वन को, P T R. P T R एक पॉइंटर है जो कि सी वन को पॉइंट कर रहा है। तो हमें पता है डी रेफरेंसिंग ऑपरेटर के बारे में। अगर मैं कुछ इस तरह कर दूं, मैं लिखूँ स्टार पी टी आर, यानी कि मैंने डी रेफरेंस किया पी टी आर को और उसका सेट डेटा रन कर दिया, फिर गेट डेटा रन कर दिया, तो देखो इसको मैं रन करूंगा तो एरर नहीं आएगा, बिल्कुल वही आउटपुट आएगा एकदम, बिल्कुल जैसे हमने पहले देखा था वही है। लेकिन आप कहोगे कि यार ये सर्कस हमने करा क्यों, स्टार पी टी आर लगा के और उसके बाद डॉट। हमारे पास एक पॉइंटर है, हम ये देख रहे हैं कि एक पॉइंटर से ऑब्जेक्ट के पब्लिक मेंबर्स को कैसे एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब C प्लस प्लस के अंदर हमारे पास एक स्पेशल सिंटेक्स होता है, ठीक है। अब ये चीज़ तो आप लोगों को पता चल गई। अच्छा एक चीज़ और बता दूं यहाँ पर, ये ब्रैकेट लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ब्रैकेट लगाना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि जो डॉट ऑपरेटर होता है उसकी प्रेसिडेंस जो होती है वो हायर होती है स्टार ऑपरेटर से, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादा इस पर नहीं जाएंगे, बस ये समझ लो ब्रैकेट पैरेंथेसिस तो यार वैसे भी लगा लेनी चाहिए। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि यार नहीं ज़रूरत है तब भी लगा लो, सेफ साइड रहो, क्यों खेलना हमको गेम्स, जितना सेफ रहे उतना अच्छा है, स्टे सेफ। वैसे भी आजकल सब लोग बोल रहे हैं स्टे सेफ स्टे सेफ, तो यार स्टे सेफ पैरेंथेसिस लगाओ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये जो मेथड्स हैं इनको एक्सेस कर लिया। अच्छा चलो ये हो गया एक बात। मैं star P T R is equal to new complex करके भी ऑब्जेक्ट बना सकता था, एक बात ये भी आप जान लो। यानी कि ये करने का एक तरीका और है, मैं डायरेक्टली अगर ऑब्जेक्ट बनाऊं तो मैं ऐसे भी बना सकता था, मैं कह दूं कि star P T R is equal to complex star P T R is equal to new complex, ये भी एक तरीका है ऑब्जेक्ट बनाने का, ठीक है। तो मैं इस तरह से भी ऑब्जेक्ट बना सकता था और मैं इसको ऐसे रन करूं तब भी वही आउटपुट आएगा, कुछ नहीं बदलेगा। तो ये चीज़ भी आप लोगों को जान लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये न्यू ऑपरेटर का यूज़ करके भी मैं बना सकता हूँ। और अभी ये सब चीज़ें ऐसे लग रही होंगी आप लोगों को कि क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको पता चलेगा क्यों कर रहे हैं। और ये सारे कॉन्सेप्ट्स जितने आसान हैं उतने यूज़फुल भी हैं। और हाँ, ये कॉन्सेप्ट्स आसान हैं क्योंकि सिर्फ आप लोगों को पॉइंटर का जो एक बेसिक है वो आना चाहिए कि भाई स्टार लगा के डी रेफरेंस हो जाता है और एम परसेंट लगा के इसका एड्रेस हो जाता है, न्यू ऑपरेटर लगा के आप लोगों को एक नया ऑब्जेक्ट बन जाता है, चाहे वो इंटीजर हो, चाहे वो आपका कोई कस्टम क्लास का ऑब्जेक्ट हो, चाहे वो फ्लोट हो, चाहे वो कैर हो, जो भी हो, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ गए इस चीज़ को। अब यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं एरो ऑपरेटर की। अब आप कहोगे ये एरो ऑपरेटर क्या है? एरो ऑपरेटर से क्या होता है कि आप लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हो, डायरेक्टली आप लोग एक पॉइंटर को डी रेफरेंस करके उसका फंक्शन रन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले थ्योरी लिखा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर थ्योरी लिखा देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, और या फिर मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, is exactly same as, और आप लोग समझ जाओगे ये देखते ही, जैसे ही मैं इसको अभी ये करूँगा तो आप समझ जाओगे देखते ही, आपको होगा अच्छा ये होता है एरो ऑपरेटर। मैं बताऊंगा भी नहीं, आप खुद समझ जाओगे क्या होता है एरो ऑपरेटर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, आपको इस तरह से करना है और एक सिंगल डैश होता है, इसको कंट्रोल एस से सेव कर देता हूँ। और मैं चाहूँ तो इसको ऐसे यूज़ कर लूँ, नहीं तो ऐसे यूज़ कर लूँ। अब ऑब्वियसली ये ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड लग रहा है, तो मैं इसको ज़रा रन करके आपको दिखा देता हूँ कि कोई एरर नहीं आ रहा है, एकदम वही आउटपुट हमारा आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एरो कब लगाते हैं? एरो का मतलब होता है कि इस पॉइंटर को डी रेफरेंस करो, इस पॉइंटर को क्या करो, डी रेफरेंस करो और इसका सेट डेटा रन करो। तो पीटीआर के बाद जब एरो लगता है इसका मतलब ये होता है कि ये जो पीटीआर है ये किस ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है, उसका सेट डेटा, ये जिस ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है उसका set data, as simple as that. तो ये जो पीटीआर होता है वो जिसको भी पॉइंट कर रहा होता है उसका सेट डेटा रन हो जाता है। तो यहाँ पर ये किसको पॉइंट कर रहा है, ये कर रहा है इस कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट को पॉइंट, जो नया कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट हमने बनाया उसको पॉइंट कर रहा है। तो इसलिए ये इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। Similarly is as good as, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि ये लिख लो या फिर ये लिख लो, क्या लिख लो बताता हूँ क्या लिख लो। यहाँ पर मैं लिखूँगा पी टी आर और उसके बाद आप लोगों को इस तरह से एरो ऑपरेटर लगा लेना है, ठीक है। सेव किया मैंने इसको, रन करूँगा एकदम वही आउटपुट आएगा, ठीक है। तो ये है हमारा एरो ऑपरेटर, और एरो ऑपरेटर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है C प्लस प्लस के अंदर, जब आप लोग इकट्ठे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स बना रहे हैं डायनामिकली, और उसके बाद आपको अलग-अलग फंक्शंस को रेफ़र करना पड़ गया, अलग-अलग फंक्शंस को एक्सेस करना पड़ गया, अलग-अलग डेटा मेंबर को एक्सेस करना पड़ गया, वहाँ पर एरो ऑपरेटर बहुत ज़्यादा काम आता है। तो यहाँ पर इस तरह से एरो ऑपरेटर यूज़ हो सकता है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कि आप एक साथ एरे कैसे बना सकते हो ऑब्जेक्ट्स का। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा complex star P T R is equal to new complex, मैं उसी तरह न्यू कॉम्प्लेक्स थ्री भी बना देता था, ये भी मैं बना सकता था, ठीक है। तो मैं ज़रा एक काम करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, और इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। और मैं इसको ज़रा हटा देता हूँ क्योंकि इस बारे में ऑलरेडी हमने बात कर ली, और इसको मैं यहाँ पर फोर कर देता हूँ। और मैं यहाँ पर कहूँगा कि complex star P T R is equal to new complex, और उसके बाद मैं इस तरह से फोर कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं इस तरह से जब P T R set data और इसको मैं रन करके आप लोगों को दिखाता हूँ, तो ये यहाँ पर हमको एरर दे रहा है, ये कह रहा है कि यार तुमने पी टी आर ऑलरेडी बना लिया, फिर से क्यों बना रहे हो। तो मैं इसको पी टी आर वन कर देता हूँ क्योंकि ओवर ऑलरेडी हमारा पी टी आर बन चुका है। तो यहाँ पर इसको मैं रन करूँ तो देखो ये बिल्कुल सही सही आ रहा है one fifty four one four. लेकिन आप लोग कहोगे कि यार हैरी भाई हमने बनाए हैं यहाँ पर कितने, चार पॉइंटर्स हमने बनाए हैं, हमने एरे बनाया है चार ऑब्जेक्ट्स का जो कि पॉइंट कर रहा है, जो हमारा pointer P T R one point करेगा कॉम्प्लेक्स को, पहले वाले ऑब्जेक्ट को, फिर P T R plus one point करेगा दूसरे वाले को, P T R plus two point करेगा तीसरे वाले को, similarly P T R plus four point three point करेगा फोर वाले को, क्योंकि इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ गए होगे आप। और अगर मैं यहाँ पर P T R one plus one कर दूँ और यहाँ पर प्लस वन कर दूँ तो क्या होगा कि ये अगले वाले पॉइंटर को पॉइंट करेगा, यानी कि दूसरा जो ऑब्जेक्ट हमने बनाया उसको पॉइंट करेगा। क्या ये कंफ्यूजिंग साउंड करता है? हाँ ये करता है, इसलिए हम वापस आएंगे अगले वीडियो में और एग्जैक्टली इस चीज़ को देखेंगे कि इस कंफ्यूजन को किस तरह दूर करना है। अभी के लिए आप लोगों के लिए ये एरो ऑपरेटर डाइजेस्ट करना काफ़ी रहेगा। आप लोग इसको डाइजेस्ट करो, देखो कि ये किस तरह से काम करता है, इसको चला कर देखो और इसको चला कर देखो और ये देखो कि इन दोनों में क्या सिमिलैरिटी है। ये दोनों अलग-अलग नहीं है, ये दोनों सेम है एग्जैक्टली, लेकिन ये आप लोगों का एक बेटर सिंटेक्स है, आप लोगों का काफ़ी टाइम बचेगा अगर आप लोग एरो ऑपरेटर यूज़ करोगे तो। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा, लेकिन एट द सेम टाइम आप लोगों को ये सिंटेक्स पता होना चाहिए कि इससे बनेगा हमारा एक नया ऑब्जेक्ट, इनफैक्ट चार नए ऑब्जेक्ट्स, एरे बन जाएगा बेसिकली ऑब्जेक्ट्स का, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, पॉइंटर्स की मदद से एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स बनाया, एरे ऑफ फोर ऑब्जेक्ट्स बनाया, और इस मेमोरी स्पेस को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं पॉइंटर्स को इंक्रीमेंट करके, जो कि हम आगे अभी देखने वाले हैं, ठीक है। सो आई होप इतना आप लोगों को जो है क्लियर वो हो गया होगा। वंस अगेन मैं आऊँगा वापस यहाँ पर। अगर आप लोगों ने ये C प्लस प्लस की प्लेलिस्ट अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो काइंडली C प्लस प्लस की प्लेलिस्ट को एक्सेस करें, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर स्टार्टिंग से लेके मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, अ, सारे के सारे C प्लस प्लस के concepts, from installing C plus plus से लेके और वी एस कोड से लेके मैंने पूरा आप लोगों को स्टार्टिंग से बताया है। अगर एक बिगिनर भी कोई आता है इस प्लेलिस्ट को देखता है तो इस वीडियो तक यानी कि इक्यानवे वीडियो तक, इक्यावनवे वीडियो तक उसको सारी की सारी चीज़ें क्लास एंड ऑब्जेक्ट से रिलेटेड पता चल जाएंगी। So guys at the same time अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो काइंडली प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, और अगर आप लोग C प्लस प्लस की प्लेलिस्ट देख रहे हो और आप लोग इन्जॉय कर रहे हो इस कोर्स को, तो मैं आप लोगों से एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ इस पॉइंट पर कि काइंडली प्लीज़ इस प्लेलिस्ट को कॉपी करके अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स तक। अगर आप किसी ऑफिस वगैरह में काम करते हैं तो उसका व्हाट्सएप ग्रुप होगा, वहाँ पर आप लोग शेयर कर सकते हो। नहीं तो अगर आप लोग स्कूल कॉलेज में हो तो उसका तो डेफिनेटली होते ही है फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप्स। ऐसा करने से क्या होगा, मैं इस तरह के कोर्सेज आप लोगों के लिए जल्दी से जल्दी लेकर आऊँगा। और मैं जैसे कि आप लोग देख ही रहे हो कि ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज़ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और सारे के सारे कोर्सेज़ फ्रीली अवेलेबल कराने की कोशिश कर रहा हूँ। तो प्लीज़ मुझे इस इनिशिएटिव में आप लोग सपोर्ट करें और वीडियोस बस शेयर करना है आपको और लाइक करना है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो बस इतना ही करना है आप लोगों को। आई होप कि आप लोग करोगे अपना part. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.